Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, यूजी counseling का round wise schedule आ चुका है। first round का शेड्यूल हम देखें तो ये नाइनटीन्थ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और seat मैट्रिक्स वगैरह सेवनटीन्थ जनवरी ट्वेंटी टू को रिलीज हो जाएंगी। तो ये नाइनटीन्थ से लेके ये जो इसकी लास्ट डेट रहेगी ट्वेंटी फोर जनवरी तक रहेगी registration की। उसके बाद चॉइस फिलिंग है वो ट्वेंटी जनवरी से कर सकते हैं और इसकी भी लास्ट डेट ट्वेंटी फोर जनवरी ट्वेंटी टू रहेगी। इसके बाद में अब की बार जो एक नया ऐड किया है इसमें verification of internal candidate by the respective university oblique institute का एक कॉलम नया ऐड किया है। तो ये जो वेरिफिकेशन होगा इंटरनल कैंडिडेट का ये ट्वेंटी फिफ्थ से लेके ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी तक होगा इसमें। इसके बाद में जो प्रोसेसिंग होगा seat अलॉटमेंट का ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी एट तक हो जाएगा और result शो हो जाएगा ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को। इसके बाद रिपोर्टिंग होगी थर्टी जनवरी से लेके फोर्थ फरवरी तक। तो ये रहेगा first round का शेड्यूल। अब हम बात करते हैं आगे second राउंड के शेड्यूल की। तो सेवंथ फरवरी को seat मैट्रिक्स आ जाएगी कि कितनी seat वैकेंट रही है second राउंड के लिए। इसके बाद जो registration होंगे second राउंड के लिए, फ्रेश registration होते हैं, वो नाइन्थ फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट फोर्टीन्थ फरवरी रहेगी। चॉइस फिलिंग का टाइम टेंथ फरवरी से लेके फोर्टीन्थ फरवरी तक रहेगा और जो वेरिफिकेशन है इंटरनल कैंडिडेट का वो फिफ्टींथ और सिक्सटींथ फरवरी को होगा। प्रोसेसिंग होगा सेवनटीन्थ और एटीन्थ फरवरी को, result आ जाएगा नाइनटीन्थ फरवरी को। इसके बाद में जो ज्वाइनिंग डेट रहेगी second राउंड के लिए वो ट्वेंटी फरवरी से लेके ये ट्वेंटी सिक्स्थ फरवरी तक होगी। तो ये रहेगा second राउंड का शेड्यूल। इसके बाद में mop up round का शेड्यूल रहेगा वो ट्वेंटी एट फरवरी को ये वेरिफिकेशन seat मैट्रिक्स वगैरह आ जाएगा। इसके बाद में second मार्च से स्टार्ट हो जाएगा ये। इसके बाद में second मार्च के बाद लास्ट डेट रहेगी से, सेवन्थ मार्च को और चॉइस फिलिंग रहेगी इसमें थर्ड मार्च से लेके सेवन्थ मार्च तक। इसके बाद में जो इंटरनल कैंडिडेट का वेरिफिकेशन रहेगा वो एट और नाइन्थ मार्च को रहेगा। टेंथ और इलेवेंथ मार्च को प्रोसेसिंग अलॉटमेंट के लिए रहेगा और result ट्वेल्थ मार्च को आ जाएगा इसमें। और ज्वाइनिंग जो इसमें रहनी है वो इसकी ज्वाइनिंग रहेगी थर्टीन मार्च से लेके नाइनटीन मार्च तक ज्वाइनिंग टाइम रहेगा सेवन डेज का। इसके बाद इस बार आपको पता है ऑल इंडिया जो ऑल इंडिया के राउंड्स होने हैं वो फोर राउंड्स होने हैं। इसमें first round, second round, mop up round और stray vacancy round. तो ये तीन राउंड कंडक्ट होंगे सभी के, ऑल इंडिया के भी होंगे, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के भी होंगे, डीम्ड के भी होंगे, ईएसआईसी के भी होंगे। तो ये सारे राउंड्स होंगे, ये Mop Up round तक साथ साथ होंगे। Mop Up round के बाद में स्ट्रे वैकेंसी के लिए डीम्ड की जो सीटें वैकेंट रहेंगी वो डीम्ड को ट्रांसफर कर दी जाएंगी और उसमें कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी उनके लिए counseling करवाएगा। और इसके बाद में जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी और all india quota की सीटें बचेंगी उसके लिए एमसीसी stray vacancy round यहाँ कंडक्ट करवाएगा। अभी इसमें आगे जो इसका शेड्यूल है stray vacancy round का, वो शेड्यूल रहेगा इसमें ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से लेकर के इसमें ये result आ जाएगा इसमें ट्वेंटी टू मार्च को। और जो लास्ट डेट रहनी है रिपोर्टिंग की वो ट्वेंटी थ्री मार्च से लेके ट्वेंटी सिक्स मार्च तक रहेगी stray vacancy round में। बाकी इसके बारे में आगे इसके रूल और रेगुलेशन के बारे में मैं अलग-अलग आपको बता दूंगा कि क्या स्ट्रे में रहेंगे, क्या second राउंड में रहेंगे, क्या Mop Up round में रहेंगे, इसके बारे में हम विस्तार से बाद में चर्चा करते रहेंगे। तो ये एक कंप्लीट शेड्यूल था इसका यूजी counseling का। बाकी अपडेट आपसे शेयर कर दी जाएगी टाइम टू टाइम। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।